अच्छा थक गए।
नीचे है, अंदर है। क्या है इसके बारे में बताने के लिए हमारे साथ शास्त्री जी हैं, जो बताएंगे कि इस अक्षयवट ब्रिज का इतिहास क्या है और इसका महत्व क्या है।
है धर्मशास्त्रों का कथन है कि जब से सृष्टि का प्रारंभ हुआ, सृष्टि के प्रारंभ से ही, क्योंकि सृष्टि का जब महाप्रलय होता है तो दसों दिशाओं में केवल जल ही जल रह जाता है, जल के अलावा कुछ नहीं रहता। उस समय यह akshayavat स्थापित रहता है, उस समय भी इसका क्षय नहीं होता, इसलिए इसका नाम akshayavat, इसका कभी क्षय ही ना हो। ये जो है यह इसको निरूपित करती है कि ये जो akshayavat अपने यहाँ प्रयाग में है, ये ब्रह्म का ही स्वरूप है, नारायण का स्वरूप है, इसलिए नारायण इसमें निवास करते हैं। और जो हमारे यहाँ ये akshayavat के दर्शन की जो बात प्रारंभ हुई, उन्नीस सौ सतहत्तर छिहत्तर सत्तर में कुंभ मेला पड़ा था, उस समय akshayavat का दर्शन हुआ था। इसके बाद शायद बयासी या तिरासी में जो अर्धकुंभ पड़ा था उसमें भी शायद दर्शन हुआ था। इसके बाद से फिर akshayavat का दर्शन बंद हो गया। दर्शन बंद इसलिए हुआ कि रक्षा विभाग के लोगों ने कहा कि हमारा यहाँ पर आयुध भंडार है और इससे सुरक्षा जो है प्रभावित होती है, तो ऐसी स्थिति में हम दर्शन करने के लिए निषेध हो गया। तो मुझे ऐसा कुछ याद है कि शायद बयासी के अर्धकुंभ मेले के पश्चात फिर akshayavat का दर्शन नहीं हुआ। अब तो यही है कि जो लोग जाते आते हैं तो उनका पास बनता है, और पास बनने के बाद जो है परमिशन होता है, I D इत्यादि जो एक व्यवस्था है जमा होता है। इसके बाद फिर जो है लोग दर्शन कराते हैं, लेकिन वो दो चार दस के लोगों को ऐसा कराते हैं। अब इस बार माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो योजना बनाई है कि akshayavat दर्शन की, तो सत्य बात तो ये है कि प्रयाग में जो व्यक्ति आवे संगम स्नान करने के पश्चात यदि वह akshayavat का दर्शन नहीं करता और वेणी माधव का दर्शन नहीं करता तो उसकी प्रयाग की यात्रा ही अधूरी हो जाती है। तो ये बहुत बड़ा सराहनीय कार्य जो है हो रहा है इस बार अर्धकुंभ मेले में। यद्यपि इसको तो लोग ठोक ठोक करके कुंभ मेला बनाई दे रहे हैं, जबकि कुंभ मेला है ही नहीं, ये ये तो अर्धकुंभ मेला है। जो कुंभ मेला तो जो है दो हज़ार तेरह में यहाँ पर निकल चुका है और वहाँ की व्यवस्था है कुंभ मेले के अंतर्गत कि जो है वह मकर राशि में जब सूर्य और चंद्रमा रहे और मेष राशि में जब बृहस्पति रहे तब कुंभ मेला लगता है, लेकिन ऐसा तो इस बार है नहीं, परंतु ये अर्धकुंभ है और अर्धकुंभ तो निर्विवादित है, इसमें कोई दो राय नहीं, तो अर्धकुंभ है ये। तो ये बहुत अच्छी बात है कि अर्धकुंभ के इस परम पावन अवसर पर तीर्थयात्रियों को और प्रयाग के आगंतुकों को यदि akshayavat का दर्शन हो रहा है और होने जा रहा है, उसकी व्यवस्था भी की जा रही है, तो मैं समझता हूं कि इस बार की जो लोगों की यात्रा होगी वह पूर्ण रूप से पूर्ण होगी, संपन्न होगी और वास्तव में जो प्रयाग के दर्शन का, प्रयाग के स्नान।